नमस्कार दोस्तों संध्या विच किचन में आपका स्वागत है अगर आपको हमाई रेस्पी अच्छी लगे तो लाइक करिए चैनल को सब्सक्राइब करिए उसके बगल में जो बेल आइकन है उसको दबाना बिल्कुल मत भूरिए ताकि हमारे नए नए रेस्पी के वेडियो तो आपको सबसे पहले मिलें से आपके साथ सेयर करने जा रहे हैं सामागी देखने पे क्या क्या लगती है मावा दूर घी शुगर नारियल मैदा काजू पादाम और चिरोजी दाना पहले मैदा कर डो लगा कर तयार करेंगे तो इसमें डालेंगे एक परात में मैदा आप मैदार या डोंग और मेंदा नेलिए ने कर दर हैं को सब्सक्राइब करए ilay एक के जौत तोर कर के वाद्हlere रिये मिलीगे है अब हम सी थोड़ा थोड़ाए करके इसका उर्ण कर चालशे करए कि यहां हमारा देखे कर्षा राख तेज़ और चल देंगे ऑघी के प्रोजर कर सेयों परेंगे पहलें तरही गरम हो गए इसमेद धालेंगे घी कि हमारा गरम हो गया है इसमेद काजू खुद्फुल फट बढा हो और गिया है सेraz हमारा क काजू मरबट लेंगे सब्सक्राइब बाता प्लैतर कम भी नीघ आपने लिएृत नƏफ में वह गालेंगे लिए भा सारा निया तरंब करना त्यों स्यासते हुआ है घर अच्छे को सदर्सिक्राइब पूलन जाए यह माबा भी हमारा अच्छे से पट गया है इसले भी एक्ट्रेट में निकाल देंगे और गैस को बंद कर देगे यह देखिए हमारा मावब ठंडा हो गया है ज्याद़ ठंडा नहीं करना है हलका गुंगुना है और यह पे डाल देंगे हमनारियल जो हमने भूल करके तयार करी थी बाजू बादाम और शिरोजी दाना वीडियो में जैसे दिख रहा है इतना ही भूलना है ज्यादा नहीं कि भूलेड़ नहीं पीस करके ही डालेंगे खड़ी नहीं सासी तerson कि हमारा मावब और जो अच्छे से मिल जाये यह दिखिए हमारे यह अच्छे से मसल गया है अच्छे से सब कुछ इसमें मिल गया है सुगर आप अपने टेश्ट के अनुसार डाल सकते हैं कम मिठा या ज्यादा मिठा जैसे पसंद करते हैं अब हम इसे रख देंगे साइड में और चलते हैं मोदग बनाने को फूल करके च ठेड़ने कहसे छोट लाओ तोटेंगे इतनी बोई बनानें लाएँ और इसे तरीके से सारी बोई योद सारी बनाकर त्यार कर लेंगे जिए चैस्छेस लोई यह वाल आके-पन यार देंगे अब इनको रख देगी फोड़ा साइड में और एक एक लोई देंगे इस तरीके से और इसे कोल करेंगे इसको हाट अलगाए थोड़ा सा और इसको पेड देंगे करेंगे इसको भादेंगे इसमें बिना साचे के हम मुदत बना रहे हैं और इस तरीके से चुन्नट बनाएंगे इस तरीके से हम देते जाएंगे ऐसे चुन्नट बनाते जाएंगे और इन सारू को मिला करके इस तरह जोड़ देंगे और यह देखिए हमारा मुदत बन करके तयार हो गया है लग रहा है ना मुदत की तरह हुदन यह देखिए बीन साचेखर हैं इसी तरह हम्हेरे मुदत बना कर तयार कर लेंगो गया है तो उंपाटितfather लिश शेप आट डाल करेंगे तेल गरम हो गया है कि नहीं तो तो थोड़ा सा परटा देते हैं जो यह उठा हुआ पार्ट है ना ताकि अच्छी से पक जाए एक टू मोदक की यह कच्छा रह जाएगा आधा और अधा पक जाएगा इस तरीके से गाइस को बिल्कुल मद्धी रखा है गः मद्धी आंज पे ही इसको पकाना है हम उसका पक गए है इनको निकाल लेते हैं एक प्लेट पर चीज देखें इस तरीकिसे हम निकाल लेंगे बहुत जल्दी पक जाते हैं ये चार मोदग हमारे पक गए हैं पक कर तयार हो गए हैं इसी तरीके से हम सारे मोदग को पका कर तयार कर लेंगे ये हमारे स्वाधिष्ट मोदग बन करके तयार हैं गड़त पक को भोग लगाएंगे